तो दोस्तों, एक समय था जब बड़े मात्रा में भारत के द्वारा टैंक और अन्य हथियारों को केवल मात्र रशिया से ही परचेज किया जा रहा था। पर दोस्तों, ये समय अब काफी बदल चुका है और भारत अपने हथियारों के जरूरत जितना रशिया से पूरा कर रहा है, उतना ही अब स्वदेशी तरीके से हथियारों को बनाया जा रहा है। दोस्तों, भारत के बेड़े के अगर टैंकों को देखा जाए तो कुछ गिने चुने संख्या के अर्जुन टैंकों के अलावा भारत का संपूर्ण बेड़ा रशियन टैंकों से ही भरा हुआ है। इवन दोस्तों, जो भारत के द्वारा अर्जुन टैंक बनाया गया उसमें भी कई सारे सिस्टम्स और सब सिस्टम्स ऐसा है जो भारत के तरफ से अन्य देशों से इंपोर्ट किया गया है। पर दोस्तों, अब ऐसे इंपोर्टेड टैंक और इंपोर्टेड टैंकों के जमाना समाप्त होने जा रहा है और दोस्तों, भारत को शायद आने वाले समय में टैंकों को लेकर रशिया के ऊपर भी और डिपेंड ना करना पड़े, क्योंकि भारत अब अपने खुद के बलबूते पे केवल मात्र नेक्स्ट जनरेशन के टैंक को ही नहीं बना रहा है, बल्कि इसके ज्यादा से ज्यादा पार्ट्स को भी स्वदेशी तरीके से बना रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक armament research and development establishment मतलब ए आर डी ई के तरफ से नेक्स्ट जनरेशन के मेन बैटल टैंक प्रोजेक्ट के लिए एक एडवांस मेन गन को डेवलप किया जा रहा है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि ये जो गन होगा ये असल में 120 मिलीमीटर के स्मूथ बोर गन होगा और ये कई तरीके के कटिंग एज टेक्नोलॉजी और फीचर्स से लैस होगा, जैसे कि autonomous threat engagement, electromagnetic gun stabilization technology, self obtaining bridge mechanism, threat based ammunition selection system. मतलब दोस्तों, ये जो गन है ये ऑटोमेटिकली थ्रेट को एनालाइज कर सकेगा और थ्रेट के हिसाब से अपने एमुनेशन का चुनाव भी कर सकेगा। दोस्तों, ये जो मेन गन डेवलप किया जा रहा है इसमें सबसे महत्वपूर्ण और सबसे बड़ा फीचर है ऑटोनोमस थ्रेट एंगेजिंग। बताया जा रहा है कि टैंकों में एक ऐसे एडवांस टारगेट आइडेंटिफिकेशन और ट्रैकिंग टेक्नोलॉजी को लगाया जाएगा जिससे कि ये जो गन है ये अपने आप में ही टारगेट को ट्रैक करके उसे न्यूट्रलाइज कर सकेगा। और दोस्तों, इस टेक्नोलॉजी से जो टैंक के क्रू है वो सिचुएशनल अवेयरनेस के हिसाब से बेहतरीन तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इससे बैटलफील्ड में क्रू बेहतरीन ढंग से टारगेट को एंगेज भी कर सकेगा। दूसरे फीचर के रूप में गन में एक इलेक्ट्रो मैकेनिकल स्टेबलाइजेशन लगाया जाएगा जो कि गन के बैरल को और अधिक स्टेबल रख सकेगा और दोस्तों इससे टैंक पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ टारगेट को हिट कर सकेगा। बेसिकली दोस्तों, जब टैंक सामने की तरफ आगे बढ़ता है या पीछे की तरफ बढ़ता है, मतलब जब टैंक मूवमेंट में रहता है तब टैंक के जो गन का बैरल होता है वो स्टेबल नहीं रहता है। इसी कारण पुराने जमाने के जो टैंक था उसे दुश्मन के ऊपर फायर करने के लिए पहले रुकना पड़ता था, पर नए जमाने में जो स्टेबलाइजेशन सिस्टम आया है इससे टैंक चलने के दरमियान इवन तेज रफ्तार में जब दौड़ता है तब भी पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ टारगेट को हिट कर सकता है। ऊपर से दोस्तों, जब किसी टैंक से गोले को दागा जाता है तो एक बहुत ही बड़ा रिकॉयल आता है, मतलब एक पीछे की तरफ झटका लगता है, जिससे कि कई बार ये जो टैंक के कैनन होता है ये अपने पोजीशन से भटक जाता है। पर नया टेक्नोलॉजी के साथ मतलब ये जो इलेक्ट्रो मैकेनिकल स्टेबलाइजेशन सिस्टम है इससे ऐसे रैपिड फायर के दरमियान भी टैंकों के जो एम है वो एक परसेंट भी ऊपर नीचे नहीं होगा। तीसरा महत्वपूर्ण फीचर है सेल्फ ऑब्टेनिंग ब्रिज मैकेनिज्म। आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि ये एक ऐसे मैकेनिज्म है जिससे कि टैंक फायर होने के बाद गन के जो बैरल है उससे जो धुआं है उसे आसानी से स्केप किया जा सकेगा। इवन धुएं के साथ गैसेस भी स्केप हो सकेगा, जिससे कि ये जो बैरल है ये अधिक डैमेज नहीं होगा। इवन कहा जाए तो इससे मैल फंक्शनिंग भी ना के बराबर होगा। हालांकि दोस्तों, खाली इतना नहीं बल्कि इससे टैंक के सेफ्टी को भी और मजबूत किया जा सकेगा।
दूसरी तरफ जो सबसे बेहतरीन फीचर है वो है threat based ammunition selection system. मतलब दोस्तों एक टैंक को अगर देखा जाए तो उसमें एक तरीके के एमुनेशन नहीं बल्कि अलग अलग तरीके के एमुनेशन होता है, जिसमें दुश्मन के टैंकों को भेदने के लिए अलग एमुनेशन होता है, जमीनी टारगेटों को निशाना बनाने के लिए अलग एमुनेशन होता है, इवन बंकर्स को ध्वस्त करने के लिए भी अलग एमुनेशन होता है। कई कई बार दोस्तों जो गोला एक टैंक को आसानी से भेद देता है वो गोला अगर किसी हल्के व्हीकल के ऊपर इस्तेमाल किया जाता है तो उसे चीर के दूसरे तरफ निकल जाता है, जिससे कि व्हीकल को नुकसान तो पहुंचता है लेकिन व्हीकल संपूर्ण रूप से डैमेज नहीं होता है। और इस कारण हर तरीके के अलग अलग थ्रेट के खिलाफ अलग अलग टाइप के एमुनेशन का इस्तेमाल किया जाता है। पर नया बैरल में बताया जा रहा है कि एक इंटेलिजेंस सिस्टम को लगाया जाएगा कि जो थ्रेट को एनालाइज करेगा, मतलब किस तरीके का थ्रेट है उसे जांचेगा और उसके बाद थ्रेट के बेस पे ऑटोमेटिकली एमुनेशन को सिलेक्ट करके फायर करेगा। मतलब बार बार क्रू को एमुनेशन को सेट करना नहीं पड़ेगा, बल्कि ये जो संपूर्ण काम है ये इंटेलिजेंस सिस्टम के द्वारा टैंक अपने आप ही करेगा, जिससे कि दोस्तों क्रू अपने बैटल फील्ड के ऊपर, बैटल टैक्टिक्स के ऊपर अधिक फोकस रख सकेगा, जिससे कि लड़ाई में जीतने का संभावना है हमारे टैंक के पास अधिक होगा। हालांकि दोस्तों बताया जा रहा है कि ये 120 मिलीमीटर के स्मूथ बोर गन होगा, मतलब ये टी नाइनटी या टी सेवेंटी टू टैंक जैसे टैंकों में इस्तेमाल होने वाले गन के कैलिबर से थोड़ा छोटा होगा, क्योंकि दोस्तों इस तरीके के टैंक में 125 मिलीमीटर के कैनन का इस्तेमाल किया जाता है, जबकि वहीं पे दोस्तों इसे लेके ये भी दावा किया जा रहा है कि 120 मिलीमीटर होने के बावजूद एक्सटेंडेड रेंज एमुनेशन को फायर कर सकेगा, मतलब 125 मिलीमीटर के टैंक के तोप से फायर किए जाने वाले गोलों से ये अधिक रेंज तक, मतलब अधिक दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकेगा। हालांकि इसके अलावा बताया यह भी जा रहा है कि इसमें और भी कई तरीके के फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी होगा, जिससे कि next generation main battle tank जो है ये संपूर्ण रूप से रशियन, अमेरिकन या इजरायली टैंकों के मुकाबले में काफी आगे होगा। अब दोस्तों इसके अलावा जो दूसरे हथियार भारत की तरफ से डेवलप किया गया है वो है ट्यूब लॉन्च लॉइटरिंग म्यूनिशन, मतलब एक ऐसे लॉइटरिंग म्यूनिशन या फिर कहे तो आत्मघाती ड्रोन जो कि ट्यूब के अंदर स्टोर भी हो सकता है और ट्यूब के द्वारा लॉन्च भी किया जा सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक इस तरीके के लॉइटरिंग म्यूनिशन को हाल ही में ही भारत की तरफ से सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। और दोस्तों ये लॉइटरिंग म्यूनिशन असल में बैंगलोर स्थित एक प्राइवेट कंपनी की तरफ से डेवलप किया गया है और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि इसे डिफेंस एक्सपो 2022 के दरमियान भी प्रदर्शित किया गया था। दोस्तों ट्यूब लॉन्च लॉइटरिंग म्यूनिशन का सबसे बड़ा और खास बात यह होता है कि इसे स्टोर करना जहां पे आसान होता है तो वहीं पे इसे कैरी करना भी आसान होता है। एक सैनिक के द्वारा इसे आसानी से कैरी किया जा सकता है और कहीं से भी इसे आसानी से लॉन्च किया जा सकता है। रिपोर्ट में दावा यह किया जा रहा है कि जो ट्यूब लॉन्च लॉइटरिंग म्यूनिशन है ये हल्के वजन का है और इसका वजन सात किलोग्राम से कम है। ऊपर से दोस्तों खबरों में यह भी दावा किया जा रहा है कि जो नया लॉइटरिंग म्यूनिशन है इसका रेंज करीबन 30 किलोमीटर तक है और इसका एंड्योरेंस मतलब लगातार उड़ान भरने का क्षमता करीबन 45 मिनट से लेकर 60 मिनट तक है। इस तरीके के लॉइटरिंग म्यूनिशन को हाई एक्सप्लोजिव एंटी टैंक और थर्मोबैरिक वॉरहेड से लैस किया जा सकता है, जिसका मतलब यह है कि एक सैनिक अपने कंधे पे ऐसे ट्यूब नुमा लॉन्चरों के साथ ऐसे घातक लॉइटरिंग म्यूनिशनों को कैरी कर सकेगा जो कि दागने पर दूर में जाके टैंक तक को तबाह कर सकेगा। और दोस्तों लॉइटरिंग म्यूनिशन होने का मतलब यह है कि ये हवा में ड्रोन के जैसा उड़ान भरेगा और नजर रखने के साथ साथ टारगेट का चुनाव करते हुए टारगेट को ध्वस्त कर पाएगा। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि प्राइवेट कंपनी की तरफ से इंडियन आर्म फोर्सेस के जरूरतों को देखते हुए जो ट्यूब लॉन्च लॉइटरिंग म्यूनिशन है, इसे कई तरीके के आधुनिक फीचर से लैस किया गया है, जैसे कि इलेक्ट्रो ऑप्टिकल इंफ्रारेड पेलोड से शुरू करके इसमें कई तरीके के टारगेट आइडेंटिफिकेशन और इंटेलिजेंस सर्वेलेंस और रिकॉनेसेंस सिस्टम्स को भी लगाया गया है, जिसके कारण दोस्तों ये जो लॉइटरिंग म्यूनिशन है ये दुश्मन के ऊपर निगरानी भी रख सकता है और दुश्मन की खुफिया जानकारी को हासिल करके ट्रूप्स तक पहुंचा सकता है। और हमला करने का कैपेबिलिटी होने के कारण एक तरीके से आप कह सकते हैं कि जो लॉइटरिंग म्यूनिशन है ये अपने आप में दो अलग अलग हथियारों की जिम्मेदारी निभा सकेगा। और दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि जब से यूक्रेन और रशिया की लड़ाई शुरू हुआ है तब से ऐसे हथियारों का चाहत काफी बड़ा है और मॉडर्न वॉरफेयर में ये जो हथियार है ये कितना कहर मचा सकता है ये यूक्रेन और रशिया की लड़ाई से ही दुनिया को पता चला। और शायद इसे देखते हुए ही इंडियन आर्मी की तरफ से अब ऐसे लॉइटरिंग म्यूनिशनों को भी शायद बड़े मात्रा में परचेस किया जाए। दोस्तों ट्यूब लॉन्च लॉइटरिंग म्यूनिशन को लेकर यह भी दावा किया जा रहा है कि ये काफी अधिक पोर्टेबल है और इस कारण इसे अलग अलग तरीके से अलग अलग इक्विपमेंटों के साथ फिट किया जा सकता है। हालांकि दोस्तों ऐसे लॉइटरिंग म्यूनिशन के वजन जो कहा जा रहा है सात किलोग्राम के आसपास है, तो ये आसानी से खाली ट्रूप्स के द्वारा कैरी नहीं किया जा सकता है, बल्कि हाई ऑल्टीट्यूड तक भी ये ट्रूप्स आसानी से लेके जा सकेगा। खास करके दोस्तों जब से चाइना और भारत का लड़ाई शुरू हुआ है तब से भारत को ऐसे हथियारों का जरूरत है जब जो कि पहाड़ी एरिया में बेहतरीन ढंग से ऑपरेट भी हो सके और ट्रूप्स उसे कैरी भी कर सके। और इस तरीके के लॉइटरिंग म्यूनिशन डेवलप करने के बाद और इसके सफलतापूर्वक परीक्षण करने के बाद अब चाइना के जो फ्रंट है वहां पे भी इंडियन आर्म फोर्सेस के जो ताकत है उसमें बढ़ोतरी होगा। और आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इससे अगर भविष्य में कभी चाइना के साथ भारत का लड़ाई होता है तो भारत को एक तरीके से बढ़ोतरी भी मिलेगा। ट्यूब लॉन्च लॉइटरिंग म्यूनिशनों को भारत अपने अलग अलग व्हीकलों में भी डिप्लॉय कर सकेगा, जिससे कि तेज रफ्तार में आगे बढ़ने वाले जो गाड़ी है उन्हें भी टैंक जैसे हथियारों से या फिर कहे तो दुश्मन के टैंक से प्रोटेक्ट किया जा सकेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ से ये जो अलग अलग हथियार मतलब मेन बैटल टैंक के मेन गन के डेवलपमेंट और ट्यूब लॉन्च लॉइटरिंग म्यूनिशनों का डेवलपमेंट किया गया है, ये किस तरीके से भारत को अन्य देशों के ऊपर से डिपेंडेंसी को कम करने में मदद करेगा, किस तरीके से ऐसे हथियार रशिया को झटका दे सकता है, कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।